Brought to you by Agilus Diagnostics.
Agilus Diagnostics.
Hello and welcome, आप देख रहे हैं स्पोर्ट्स तक, मैं हूं धीरज। सबसे पहले आज आपके लिए लेके आया हूं एक बहुत अच्छी खबर। अच्छी खबर क्यों? क्योंकि t20 world cup चल रहा है और t20 world cup में इंडिया का जो रास्ता है वो और आसान हो चुका है। आसान कैसे हो गया है? क्योंकि आप सभी जानते हैं t20 world cup super 8 वाला है और super 8 में आप सभी जानते हैं कि टीम इंडिया तो पहुंच चुकी है, लेकिन रास्ता और आसान कैसे हो चुका है? आप कह सकते हैं टीम इंडिया कप के और करीब चली गई है। कप कौन सा? t20 world cup. और करीब कैसे चली गई है वो मैं आज आपको बताने वाला हूं, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि अलग-अलग ग्रुप से टीमों को आना है, लेकिन जो एक हिसाब लगाया जा रहा था कि इंडियन क्रिकेट टीम को जो अपने मैचेस खेलने हैं वो किस-किस से खेलने हैं, तो पहले मैं आपको ये रखता हूं कि जो पहले जो सीडिंग्स थी उस हिसाब से इंडियन क्रिकेट टीम के सामने क्या था कि इंडिया को किसको खेलना है। उस हिसाब से अगर आप देखें तो इंडिया को जो सीडिंग्स तय थी उस हिसाब से लग रहा था कि यार जो अपसेट्स अगर ना होते तो इंडिया को खेलना होता न्यूजीलैंड से। ये आप सभी जानते हैं कि इंडिया को अगर न्यूजीलैंड से खेलना होता 20 तारीख को तो न्यूजीलैंड हमेशा से इंडिया के लिए एक बोगी टीम रही है। साथ ही साथ इंडिया को श्रीलंका से खेलना होता जो आप देख रहे हैं 22 तारीख को, और उसके बाद इंडिया को एक गेम खेलना है ऑस्ट्रेलिया से। लेकिन अब सबसे अच्छी बड़ी खबर यह है कि जो इतने लगातार अपसेट्स हो रहे हैं और अपसेट से इंडिया का भी बहुत बड़ा फायदा हुआ। फायदा कैसे हुआ है? न्यूजीलैंड बाहर हो चुकी है, तकरीबन तकरीबन बाहर हो ही चुकी है, क्योंकि आप सभी जानते हैं जिस ग्रुप में न्यूजीलैंड है वहां से वेस्ट इंडीज और अफगानिस्तान आ रही है। और साथ ही साथ एक और जो ग्रुप है जो आप सभी जानते हैं कि जो जहां से साउथ अफ्रीका आ रही है और वहां से बांग्लादेश आ रही है, वहां से लग रहा था कि शायद साउथ अफ्रीका और श्रीलंका आएगी, तो अब श्रीलंका भी नहीं है। तो इंडिया के लिए दो आसान मैच हो चुके हैं super 8 में। वो कैसे हो चुके हैं अब देखिए, ये स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, क्योंकि आप सभी जानते हैं यार अब जितना ये लीग मैचेस खेलने थे आप कह सकते हैं ये तो हो गए। अब आते हैं सुपर एट्स में। सुपर एट्स में इंडिया को 3 मैच खेलने हैं। 3 मैच में अगर आप यहां देखेंगे तो इंडिया के सामने है सबसे पहले 20 तारीख को, जो लग रहा है कि इंडिया लाइकली खेलेगा किससे, अफगानिस्तान से 20 जून को। उसके बाद अगर आप देखेंगे तो इंडिया 22 तारीख को खेलेगा बांग्लादेश से, जो लग रहा है और जो तकरीबन तय है कि इंडिया खेलेगा ऑस्ट्रेलिया से 24 तारीख को। अब अगर इन तीनों में आप देखेंगे तो आपको दो चीज बड़ी आसान दिखेगी कि यार वैसे तो t20 world cup है, ऑन अ गिवन डे कोई भी किसी टीम को हरा सकता है, बट अगर आप बोले यार आपको न्यूजीलैंड से खेलना है या अफगानिस्तान से खेलना है, तो आप बोलेंगे नहीं यार न्यूजीलैंड हमेशा हमें तंग करती है, हर world cup में हमें तंग करती है, तो बेटर ये है कि न्यूजीलैंड को हटाओ, अफगानिस्तान है। तो इंडिया के सामने सबसे अच्छा ये सिनेरियो है सेमीफाइनल में जाने का। सबसे अच्छा सिनेरियो है कि इंडिया अफगानिस्तान को हराए, बांग्लादेश को हराए और उसका रास्ता तय है, फिर वो सेमीफाइनल खेलेगा। फिर सेमीफाइनल में कौन सी टीम आती है ये बात अलग है। हो सकता है सेमीफाइनल में ऑस्ट्रेलिया आपको तो नहीं मिलेगी, हो सकता है सेमीफाइनल में सामने या आपको वेस्ट इंडीज मिले या साउथ अफ्रीका मिले, वो आगे चल के देखा जाएगा। लेकिन फिलहाल इंडिया के लिए जो रास्ता था टॉप फोर का, क्योंकि टॉप फोर का रास्ता इंडिया का मुश्किल लग रहा था सुपर एट्स के हिसाब से, तो ये सबसे अच्छी चीज है कि इंडिया के लिए ना भाई साहब चीजें आसान हो गई है। इंडिया कहीं ना कहीं सेमीफाइनल के करीब और आके पहुंच चुका है और जैसे जैसे चल रहा है, जिस हिसाब से इंडिया के लिए चीजें हो रही है, हो सकता है जो एक ट्रॉफी का सूखा है वो हमारा खत्म हो सकता है। और ये भी हो सकता है जिस हिसाब से चीजें चल रही है कि इंडिया ऑस्ट्रेलिया फाइनल भिड़े और इंडिया इस बार कहीं ना कहीं ऑस्ट्रेलिया को हरा के ट्रॉफी भी जीत सकता है। बट ये आगे की बात है, पर फिलहाल यही है कि सुपर एट में इंडिया का रास्ता आसान हो चुका है और इंडिया कहीं ना कहीं सेमीफाइनल की ओर कदम बढ़ा रहा है, मतलब ट्रॉफी की करीब जा रहा है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो आपको पसंद आई है तो लाइक करें और अगर ये खबर आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करना चाहते हैं तो वीडियो को भी शेयर कर दें, उन्हें भी बताएं कि भारत के लिए काफी अच्छी खुशखबरी है।
बहुत लंबा हो गया इंतजार, क्या फाइनली इस बार world cup जीतने का सपना हकीकत में बदलेगा? world cup की सारी कवरेज हमारे और आपके साथ कहां? स्पोर्ट्स तक पर। Sports Tak YouTube, Sports Tak app और स्पोर्ट्स तक वेबसाइट पर सीधी कवरेज अमेरिका और वेस्ट इंडीज से।